हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee और आज के वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं Noise ColorFit Ultra 2 versus Fire Boltt Ring. तो इन दोनों SmartWatch में से आपको कौन सा परफेक्ट रहेगा आपके लिए उसका डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, यूजफुल लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नहीं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse and दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों FireBoltt Ring से। तो ये थोड़ा सा पुराना मॉडल है, इसका मैंने detail unboxing and review video भी बनाया है, अगर आप वो चेकआउट करना चाहते हैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। अभी देखते हैं अल्ट्रा 2, तो ये नया वाला मॉडल है, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में रहेगा, detail unboxing and review video. Design की बात करें तो दोनों ही सिमिलर भी है और अलग भी है। सिमिलर क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि दोनों ही स्क्वायर टाइप है, बट अगर आप साइड प्रोफाइल देखेंगे तो ये ज्यादा स्लीक है, ये थोड़ा ज्यादा मोटा है एंड ये ज्यादा थोड़ा सा एप्पल वॉच के तरह एकदम डिक्टो दिखता है। ये भी सिमिलर है बट ये ज्यादा ही एकदम सेम टाइप लगता है। अगर हम डिस्प्ले साइज की बात करें तो FireBoltt Ring में 1.7 इंच का एलसीडी डिस्प्ले मिलता है, अल्ट्रा 2 में 1.78 इंच का एमोलेड। डेफिनेटली एमोलेड में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिल जाता है, तो इसका डिस्प्ले बेटर है। रेजोल्यूशन की बात करें तो वो भी इसका मतलब ज़्यादा बेटर है, आपको क्लैरिटी बेटर मिलेगा। अगर हम बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो दोनों ही बढ़िया है, सॉलिड है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, तो बिल्ड क्वालिटी दोनों का ही बढ़िया है। अभी हम ट्रैकिंग की बात करें तो दोनों में S P O two, heart rate, sleep tracking, step tracking ये सब मिल जाता है। तो बहुत आर सेम ट्रैकिंग वाइज दोनों में ही आपको मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें एक्स्ट्रा फीचर्स की, पहले हम स्टार्ट करते हैं FireBoltt Ring. FireBoltt Ring में ब्लूटूथ कॉलिंग मिलता है, मतलब आप किसी को कॉल करना चाहते हैं तो इससे कर सकते हैं, उठाना चाहते हैं कॉल तो वो भी कर सकते हैं। तो इसमें आपको माइक्रोफोन एंड स्पीकर भी मिल जाता है। अगर आप जानना चाहते हैं इसका क्वालिटी कैसा है तो उसका लिंक मतलब मेरा अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो में आपको मिल जाएगा। उसी समय अगर हम बात करें अल्ट्रा 2 की तो इसमें 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाता है। स्पोर्ट्स मोड FireBoltt Ring का थोड़ा कम है, कंपनी ने मेंशन किया है मल्टीपल, तो डेफिनेटली जो हमारा अल्ट्रा 2 है उसमें 60 प्लस है तो डेफिनेटली विन करता है। अगर हम बात करें बैटरी लाइफ की तो इसका 8 डेज है, इसका 7 डेज है, ठीक है, अल्ट्रा 2 का। But 8 days is without Bluetooth. अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग यूज करेंगे तो बैटरी लाइफ हाफ तक हो जाएगा। तो विदाउट ब्लूटूथ थोड़ा सा ज्यादा है, बट विद ब्लूटूथ ये वाला कम चलेगा, मतलब FireBoltt Ring कम चलेगा। अगर हम बात करें प्राइसिंग की तो अल्ट्रा 2 का है 5499, FireBoltt Ring का है 4999, तो अराउंड 500 रुपीज अभी डिफरेंस है।
जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिए, आपको प्राइसिंग मिल जाएगा एग्जैक्ट प्राइसिंग बट अगर मैं अभी बात करूँ, चलिए ऑलमोस्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ डिफरेंस है, कौन सा मैं सिलेक्ट करूंगा? I would say अगर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ब्लूटूथ कॉलिंग चाहिए ही चाहिए, तो फिर go for the Fire Boltt Ring. नहीं तो ब्लूटूथ कॉलिंग को साइड में रखेंगे तो फिर Noise ColorFit Ultra थोड़ा सा ज़्यादा रिफाइंड एंड थोड़ा ओवरऑल पैकेज बेटर प्रोडक्ट मुझे लगता है। अगर इन दोनों में से मुझे एक खरीदना होता तो अभी मैं Noise ColorFit Ultra ही खरीदता। क्यों? क्योंकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले का कॉस्ट ज़्यादा रहता है एंड क्योंकि इन्होंने एमोलेड डिस्प्ले बहुत ही पास है प्राइसिंग, तो मैं चूज़ करूंगा एमोलेड, क्योंकि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिल जाता है। आप देख सकते हैं ऐसे हमेशा डिस्प्ले ऑन रहता है। तो my choice Ultra two, but आपका चॉइस डिफरेंट भी हो सकता है। मैंने पूरा डिफरेंस आपको बता दिया। दोनों प्रोडक्ट्स का ही लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। वीडियो अगर यूजफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse. आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो बनेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.